कब्रिस्तान में नहीं मिला मैयत को दफनाने की जगए इस वक्त की बड़ी खबर बिहार से आ रहा है बिहार के पूर्णिया जीले के बैसा परखण के आज जागाओं से जहां पर पाकी कब्रिस्तान में लोगों को दफनाने के लिए जगए नहीं मिला जिसके बाद अस्तानि बावजद के गाओं के लोगों ने अपने घरे के नीजी घर के जमीन मकते हैं बता चलैंपको लगातार जु है वहां पर नदियो Canota हो वहां और नदियों के कटाओं का कबरिस्तान है वह वह समा नदी में समाजाने के कारण वहां के लोगों को काफी दिक्कत का सामना करना पर रहा है तो हम लोगों ने मिलकर के सीव साब के आवेदन दिये कि हम लोगों का कभिस्तान नदीम पूरा विलिंज हो चुका है और हमी लोगों का बगल में जो की कनफलिया ही पंचायत है और मौजा भी कनफलिया है और हम लोग उस्ते सटे हुए हैं कि हम लोगों को कभिस्तान का वकिस्तान का भीविस्तार्य दिय जा है तो कि अधिया और कि को हुआ है तो सभी सब्साइब से एकसे साथ कर दीया इसके दी अधियो हो फिर आणीयों के ट्रॉक्ष को बढी ऑल Σेरफिकरए और कब्रिस्तान जो की बिहार सरकार है इसमें जो है कोई रोक नहीं सकता है किसी का किसी का जब नीजी नहीं है तो कोई भी दफन कर सकता है इसमें चाहे उसका कब्रिस्तान नदी में कट गिया हो या नहीं कटा हो कोई भी उसमें रोक नहीं सकता है तो उसके बाद जो है हम लोग करें यहां पर बीवाद चल रहा है अब सब्सक्राइब हैं तो हूब पूरा नदी में समा गया है आप कोई नहीं देने का लाइक नहीं है इसलिए हम लोग जो है परशाषन से बहुत मांग किये कि हम लोग को चाहिए कहीं पर लेकिन पतरसासन ने हम लोग को नहीं दिया आज दो कोई सुनबाई नहीं हूँ रहा है इसलिए हम लोग जो है अपने मेयत को दफनने के लिए चाह रहा है लेकिन वहां पर दफनने नहीं दिआ जा रहा है क्या है पूरा मांला पूरा खुलासा करेंगे लेकिन ऊपना चले के वहां के लोगों का काहना के भूमीहीन लोग रहते हैं चुकि वहां के लोगं का अधिकतर लोगं का जो जमीन नदी में समा गिया है अब मैयत को दफनाने के लिए उनके पास सिर्फ अपना जो है नीजी जमीन जो घर का जमीन है वही है और वही पर दफनाने पर लोग मजबूर है